जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल ncc way में। फ्रेंड्स, कल के वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था ncc special entry scheme 57 का जो SSB dates हैं वो रिवील कर दिए गए हैं और कब तक आप लोगों को SSB date selection करना है, कैसे आप लोगों को अपना सेंटर देखना है, ये सभी चीज़ें मैंने उस वीडियो में बताया था। उसके बाद से काफ़ी सारे कमेंट्स ये आ रहे थे कि सर SSB interview का जो सेंटर है वो तो दिख रहा है, लेकिन हमारा जो स्लॉट्स है वो नहीं दिख रहा है कि किस डेट को हम लोग सेलेक्ट कर सकते हैं, ये वाला ऑप्शन आप लोगों को देखने को नहीं मिल रहा। तो इसका मैं सॉल्यूशन बताऊंगा, लेकिन यदि आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लीज़ पहले जाकर वो वीडियो देखिए, उसके बाद ये वीडियो देखिए, तब चीज़ों को अच्छे से आप लोग एनालिसिस कर पाओगे। उसके बाद आप लोगों को मैं आज लाइव बताऊंगा कि SSB date kaise select करना है। कल मैं आप लोगों को एक हिंट दिया था, उसके बाद भी ये भी बताऊंगा कि कैसे आप लोगों को अपना बैंक डिटेल फिल करना है, जिसमें आप लोगों को ट्रैवलिंग अलायंस लेना है, जिसको हम लोग टीए बोलते हैं। उसके बाद काफ़ी कैंडिडेट्स ये भी पूछ रहे हैं कि आधार वेरिफिकेशन कैसे करना है, तो इस पे भी मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे आप लोग अपना आधार को वेरीफाई कर सकते हैं वहाँ पे। तो मैं हूँ मिथिलेश साहू और मेरे चैनल का नाम है ncc way। यदि आप लोग एक ncc कैडेट हैं या ncc एक्स कैडेट हैं या ncc लेने वाले हैं तो आप लोग कैसे ncc ले सकते हैं, ncc में रहने के दौरान आप लोगों को कौन-कौन से एक्टिविटीज़ कराए जाते हैं, आप लोग कैसे अपने एग्ज़ाम में अच्छा स्कोर कर सकते हैं, इन पे क्लासेस। और यदि आप लोग ncc एक्स कैडेट हैं तो ncc कैडेट्स के लिए कोई स्पेशल एंट्री स्कीम या प्राइवेट या गवर्नमेंट जॉब जिसमें ncc कैडेट्स को पहले प्रेफरेंस या बोनस मार्क्स दिया जाता है, उन सब का डिटेल आप लोगों को ncc way चैनल पे देखने को मिल जाता है। तो यदि आप लोग चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लोगे। चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। पूरा प्रोसेस देखने के दौरान आप लोगों को कोई भी चीज़ समझ नहीं आता तो प्लीज़ आप लोगों को वीडियो को लाइक करके ही कमेंट करना है, तभी आप लोगों को रिस्पॉन्स मिलेगा। आप लोग करते ये हैं, अपना डाउट क्लियर करने के लिए कमेंट करते हैं और आप लोगों को रिस्पॉन्स मिल जाता है, लेकिन आप लोग मेरा हेल्प नहीं करते, वीडियो को लाइक नहीं करते। तो होता ऐसा है, जो कमेंट्स है उसका संख्या बढ़ जाता है और वीडियो में लाइक्स की संख्या कम रह जाते हैं। तो यदि आप लोगों को रिस्पॉन्स पाना है तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक करके कमेंट कीजिए, आपका डाउट डेफिनेटली क्लियर करूँगा। और किसी को और भी हेल्प चाहिए तो आप लोग इंस्टाग्राम पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो अपना डेट सिलेक्शन करने के लिए, आधार वेरिफिकेशन करने के लिए या बैंक डिटेल फिल करने के लिए, या आप लोगों को सिर्फ SSB centre दिख रहा है, स्लॉट नहीं दिख रहा है, तो इन सब के लिए आप लोगों को सिंपल से अपने फ़ोन के ब्राउज़र में आना है। इसमें लिख के टाइप करना होगा ज्वाइन इंडियन आर्मी। ऊपर सबसे लेटेस्ट आएगा, इस पर आप लोगों को क्लिक कर लेना है। फिर यहाँ जो कैप्चा कोड देखने को मिलता है इसको डाल के यहाँ पे इंटर वेबसाइट पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप इंटर वेबसाइट पे क्लिक करते हो तो आपके सामने ज्वाइन इंडियन आर्मी का ऑफिशियल वेबसाइट खुल के आ जाता है। आप लोगों को सिंपल से यहाँ पे ऑफिसर्स एंट्री अप्लाई लॉगिन पे क्लिक कर लेना है। जैसे इस पे आप लोग क्लिक करते हो तो आपके सामने एक नया डैशबोर्ड खुलता है जिसमें देखने को मिलता है ऑलरेडी रजिस्टर्ड वाला सेक्शन। यहाँ आप लोगों को अपना यूज़र नेम डाल लेना है। यूज़र नेम आप लोगों का जीमेल आईडी होता है जिससे आप लोगों ने रजिस्ट्रेशन किया था join Indian army officer section में। और यहाँ पे आप लोगों को पासवर्ड बना ले, पासवर्ड फिल कर लेना है। आप लोगों को सिस्टम जनरेटेड पासवर्ड मिला होगा या वो पासवर्ड आप लोग चेंज कर लिए होंगे, उसको यहाँ पे डाल के ये जो कैप्चा कोड दिया है इसको यहाँ पे फिल करके आप लोग सिंपल सा लॉगिन कर सकते हो। काफ़ी कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिनको पासवर्ड नहीं पता, वो लोग पासवर्ड फॉरवर्ड कर सकते हैं। कुछ कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो यही भूल जाते हैं कि उनका यूज़र नेम क्या था, कि कौन सा ईमेल आईडी का उन्होंने यूज़ किया है, तो यहाँ पे फिल करके आप लोग उसको भी फाइंड आउट कर सकते हो। उसके बाद सिंपल से आप लोगों को लॉगिन कर लेना है। जैसे ही आप लोग अपना आईडी, यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल के लॉगिन करते हो तो आपके सामने आपका डैशबोर्ड खुल के आ जाता है कुछ इस प्रकार। अब आप लोग ये पूछ रहे थे कि आप लोगों को SSB centre देखने को मिल रहा है, लेकिन आप लोगों को जो स्लॉट्स है वो देखने को नहीं मिल रहा है। तो इसके लिए सबसे पहले आप लोगों को क्या करना होगा, आपका जो डैशबोर्ड वाला सेक्शन है यहाँ पे देखो डैशबोर्ड का एक सेक्शन देखने को मिल रहा है, इसी में आप लोगों को थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है और आप लोगों को सबसे पहले ये वाला सेक्शन देख लेना है जिसमें देखने को मिलता है आप लोगों को बैंक डिटेल्स। इस पर सिंपल सा आप लोगों को एक बार क्लिक कर लेना है तो बैंक डिटेल का ऑप्शन खुल के आता है जिसमें आप लोगों को अपना बैंक नेम फिल करना रहता है जिससे आप लोग टीए लेना चाहते हो, ट्रेवलिंग अलायंस। यदि न, इसमें नहीं लेना चाहते फिर भी आप लोगों को एक बैंक डिटेल फिल करना होगा जिसमें कुछ इस प्रकार के डिटेल्स फिल करने हैं, जैसे कि बैंक नेम कौन सा है, एसबीआई का है, यूको का है या पंजाब नेशनल बैंक, जो भी है वो आप लोग यहाँ पे लिखोगे। उसके बाद ब्रांच नेम, तो आप लोगों के जो पासबुक है उसमें ब्रांच नंबर देखने को मिल जाता है, ब्रांच नेम। उसके बाद आप लोगों को आईएफएससी कोड लिख लेना है, अकाउंट नंबर लिख लेना है सही सही, अकाउंट होल्डर नेम। ज़रूरी नहीं है कि आप लोग अपना ही अकाउंट डालो, यदि आप लोगों के पास अकाउंट डिटेल नहीं है तो आप लोग अपने पेरेंट्स का भी डाल सकते हो। उसके बाद जिसका भी आप लोग यूज़ करते हो बैंक डिटेल उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हो। Relation with account holder name, तो सेल्फ खुद का अकाउंट दे रहे हो या पेरेंट्स का, गार्जियंस का, ब्रदर सिस्टर जिसका भी दे रहे हो आप लोग यहाँ से सेलेक्ट करोगे। उसके बाद ध्यान रखना, काफ़ी कैंडिडेट यहाँ पे मिस्टेक ये करते हैं, बेनिफिशियरी नेम, इसमें आप लोगों को सिर्फ आपका ही नाम लिखना है। बैंक डिटेल आप लोग किसी का भी डालो लेकिन बेनिफिशियरी आप होंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बेनिफिशियरी मोबाइल नंबर, तो यहाँ पे भी आप लोगों को अपना मोबाइल नंबर डाल के सिंपल सा आप लोगों को यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक कर लेना है। तो यहाँ से आप लोगों का बैंक डिटेल सबमिट हो जाता है। उसके बाद आप लोगों को डैशबोर्ड वाले सेक्शन में वापस से देखने को मिलता है आधार वेरिफिकेशन। सिंपल सा आप लोगों को एक बार इसमें भी क्लिक कर लेना है। को पर्सनल डिटेल I have, मेरे पास है आधार नंबर, तो आधार नंबर पे टिक करना है आप लोगों को। यहाँ पे अपना आधार नंबर फिलअप कर देना है जो रहता है आप लोगों का आधार नंबर पूरा। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे चेक बॉक्स पे टिक कर लेना है, नीचे स्क्रॉल करना है। उसके बाद यहाँ पे सेव बटन पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद आप लोगों को ये पॉपअप शो होगा आधार वेरिफिकेशन डन। उसके बाद आप लोगों को ये जो दो इंपॉर्टेंट काम है ये हो गया। अब आप लोगों को आना है डेट सिलेक्शन लिंक, इस पर आप लोगों को सिंपल सा क्लिक कर लेना है। जैसे ही उस पर आप लोग क्लिक करते हो तो आप लोगों को NCC special entry scheme 57 का सेक्शन देखना है और इसी में आप लोगों को पेंसिल का आइकन देख लेना है इसके सीधे में और सिंपल से इसमें आप लोगों को क्लिक कर लेना है।
तो जिन भी कैंडिडेट को सिर्फ एसएसबी का जो सिलेक्शन सेंटर है वही दिख रहा था और जो स्लॉट्स हैं वो नहीं दिख रहा था, इसका मेन रीज़न है आप लोगों को पहले यहाँ पे देखो पॉपअप शो भी कर रहा है कि आधार वेरिफिकेशन करना है, बैंक डिटेल फिल करना है, उसके बाद ही ये स्लॉट्स जो है वो खुलेंगे। तो कैसे करना है मैंने बता दिया प्रीवियस में। और यहीं पे आप लोगों को आपका जो सिलेक्शन सेंटर है ये देखने को मिल जाता है और यहाँ पे आप लोगों को जितने भी स्लॉट्स हैं वो देखने को मिल जाते हैं। तो जो भोपाल में है फीमेल के लिए वो यहाँ पे चार स्लॉट्स खोले गए हैं। कौन से डेट में खोला गया है ये यहाँ पे है, कब से कब तक चलेगा वो यहाँ पे। रिपोर्टिंग डेट आप लोगों को यहीं पे देखने को मिल जाता है। और टोटल स्ट्रेंथ यहाँ आप लोगों को ध्यान रखना है उस दिन इस डेट में, जैसे स्लॉट वन में छः सौ सतासी स्टूडेंट्स को बुलाया जा रहा है, जिसमें अभी कितने सीट्स खाली हैं पाँच सौ छियासी। आप लोग ये वाला स्लॉट भी सेलेक्ट कर सकते हो, ये वाला भी स्लॉट सेलेक्ट कर सकते हो, ये भी। तो सिंपल सा आप लोगों को सेलेक्ट डेट सेलेक्ट करने के लिए क्या करना होगा, यहाँ जो सेलेक्ट लिखा हुआ आ रहा है इसमें आप लोगों को सिंपल सा क्लिक कर लेना है। लेकिन मैंने कल के वीडियो में आप लोगों को बताया था कि डायरेक्ट आप लोगों को सेलेक्ट नहीं कर लेना है, पहले आप लोगों को देखना है कौन-कौन से स्लॉट्स आपके लिए खुले हैं और उस स्लॉट में आपका कोई मेन एग्ज़ाम, कॉलेज का एग्ज़ाम या घर में कोई कार्यक्रम तो नहीं है, और पेरेंट्स एक बार डिस्कशन कर लेना है, उसके बाद ही आप लोग सेलेक्ट करोगे। यदि आप लोग एक बार सेलेक्ट कर लेते हो इसमें किसी प्रकार के चेंजेस नहीं कर सकते। तो मैं बताना चाहूँगा इनका जिनका मैंने लॉगिन किया है इनका डेट है ये वाला स्लॉट थ्री, इसमें मैं सेलेक्ट पे क्लिक करता हूँ। देखिए जैसे ही सेलेक्ट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखो आ गया your date choice selection is successfully, your SSB dates for Allahabad, ये है सात जनवरी से लेकर ग्यारह जनवरी, ठीक है। Await instruction from the selection centre for date and time of reporting. जैसे ही आप लोग सेलेक्ट करते हो तो सबसे इंपॉर्टेंट काम आ जाता है आपका, आपका कॉल अप लेटर डाउनलोड करना। तो ये अभी रिलीज़ नहीं किया गया है, एक ही दो दिन के अंदर में ये भी रिलीज़ कर दिया जाएगा। कैसे डाउनलोड करना है, उसमें क्या क्या इंस्ट्रक्शंस हैं, सारी चीज़ें मैं आप लोगों को टाइमली प्रोवाइड करूंगा ncc way चैनल के माध्यम से। आई होप ये वीडियो आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेटिव रहा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहा तो वीडियो को लाइक करके अपने फ्रेंड्स तक जरूर शेयर करना। मिलते हैं नए ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के साथ। जय हिंद।